ishwar Gyan चैनल को भेंट देने हेतु धन्यवाद। यह चैनल ग्लोबल मानव संघ संस्था के माध्यम से मानव संप्रदाय अर्थात जय कृष्ण संप्रदाय के अनुयायियों को आचरणीय ज्ञान और सामान्य भाषा में ब्रह्म विद्या सिद्धांत समझाने का कार्य करता है। इस चैनल का उद्देश्य केवल ishwar अवतार कृष्ण जी और श्री chakradhar जी निरूपित ज्ञान प्रसारित करना है। इस चैनल के माध्यम से कोई भी सिद्धांत को, श्रीमुख के वचनों को या ब्रह्म विद्या के उन तत्वों को जिन्हें हमारे पूर्वजों ने अधिकारी जीवों के हेतु रक्षित किया था, वह सब बातों को यहाँ प्रकाशित न करते हुए केवल सामान्य शब्दों के आधार से सामान्य जीवों के उत्थान हेतु प्रसारित किया जाता है। यहाँ प्रसारित होने वाले video का उद्देश्य केवल श्री chakradhar जी द्वारा बताई जीवन परिवर्तन करने वाली आचरणीय ज्ञान को समाज में प्रसारित करना है। ग्लोबल मानव संघ संस्था का उद्देश्य किसी भी संस्था, समिति, व्यक्ति, ग्रुप, धर्म, विचार आदि की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। संस्था किसी भी माध्यम से ऐसे कार्यों का समर्थन नहीं करती है। अतः अधिक जानकारी हेतु और किसी भी आक्षेप हेतु प्रथम संस्था से संपर्क करें, पश्चात अपने कार्य करें। जय श्री chakradhar, दंडवत प्रणाम।
दंडवत प्रणाम, जय श्री chakradhar. आज का प्रश्न आया है हमें कि महानुभाव संप्रदाय के लोग श्री कृष्ण जी को तो मानते हैं, उनकी पूजा तो करते हैं, लेकिन पूरी दुनिया में भगवान कृष्ण के साथ जिनका नाम लिया जाता है, मतलब राधा नाम लिया जाता है, उस राधा की उपासना और उनकी पूजा और उनको मान्यता ये संप्रदाय के लोग क्यों नहीं करते हैं? महानुभाव संप्रदाय का इसके इस सवाल को जानने के लिए हमें महानुभाव संप्रदाय का सिद्धांत समझना बहुत जरूरी है बंधुओं। संप्रदाय का सिद्धांत ishwar धर्म पे आधारित है, मतलब पतिव्रता धर्म पे आधारित है। जैसे पत्नी होती है, उसके लिए पतिव्रता धर्म क्या होता है कि अपने पति को छोड़कर किसी भी पराये मर्द से ज़्यादा बात करना, उससे संपर्क रखना या उसको छोड़कर किसी भी और वस्तुओं की चाहत रखना, ये पतिव्रता धर्म के खिलाफ माना गया है। और महानुभाव संप्रदाय ये एक ishwar को मानने वाला संप्रदाय है और वो ishwar को मानना ये पतिव्रता धर्म के भाव से पालन करता है कि मैं केवल श्री कृष्ण चक्रवर्ती महाराज, श्री दत्तात्रेय प्रभु महाराज, श्री चक्रपाणी प्रभु महाराज, श्री गोविंद प्रभु महाराज और हमारे सर्वज्ञ श्री chakradhar स्वामी साधनदाता महाराज, इन एक ishwar के पांच अवतारों को छोड़कर हम किसी भी और शक्ति की या किसी भी और के संदर्भ में पूजन करना, उनकी आराधना करना, उनको परमेश्वर समान मानना, इस प्रकार के विचारों से महानुभाव संप्रदाय का साधक परहेज करता है, मानता नहीं है। अब श्री कृष्ण के पहले राधा का नाम लिया जाता है या बाद में राधा का नाम ले जा, लिया जाता है, राधे राधे बोला जाता है। ये जो परंपरा शुरू हुई है ये ज़्यादातर मथुरा, वृंदावन और उत्तर भारत की ओर या पूरी दुनिया में बोली है, अभी ऐसा कुछ रहा नहीं है।
लेकिन हमारा जो सिद्धांत है, ये सिद्धांत मूल रूप से एक ishwar को मानने वाला है। मैंने अभी कहा है जैसे पतिव्रता धर्म को मानने वाला है। इस कारण जिस स्थान पर भगवान श्री चक्रधर स्वामी जी बैठे हो, उनका स्पर्श हुआ हो, श्री कृष्ण चक्रवर्ती महाराज बैठे हो, उनका स्पर्श हुआ हो, या पांच अवतारों में से एक ishwar के पांच अवतारों में से कोई भी अवतार से संबंधित कोई भी चीज हो, उस चीज को छोड़कर, उस वस्तु को छोड़कर और किसी भी चीज की आराधना पूजा ये किया संप्रदाय के खिलाफ है, ये किया नहीं जाता है। अब राधा को मानना या दूसरे और संप्रदाय क्यों मानते हैं, या राधा सही में थी या नहीं थी, इन सब बातों की तरफ मैं समझता हूँ हमें ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। हमने धर्म को धारण किया हुआ है, मतलब महानुभाव संप्रदाय के विचारों को हमने धारण किया हुआ है। अब अगर हमने धारण किया हुआ है तो उस धारण किए हुए के अनुसार हमें हमारा जीवन व्यतीत करना ये अनिवार्य है। उसके बगैर हमें वो धारण की हुई चीज़ का महत्व हमें समझ में नहीं आएगा और खुद का उद्धार भी नहीं होगा। अभी हमारा सिद्धांत क्या कहता है कि किसी भी पाषाण को तीन दिन तक अगर हम करें, त्रिशुद्धि वाट पाहे, ऐसा एक उल्लेख आता है कि तीन दिन तक वो जो सामर्थ्य होता है वो वहाँ पे रुकता है अगर आप पूजा करते हो। तो उस संदर्भ में हम अगर सोचेंगे तो राधा नाम भी कैसा हो गया, अभी राधा नाम हो गया देवता संबंधित नाम हो गया, वो ishwar का नाम नहीं है। और हम तो है एक ईश्वरवादी, तो हमारा सिद्धांत हो गया कि केवल ishwar को मानना। अब और किसी को, जैसे यशोदा लीजिए, भगवान की माता थी, ishwar से भी हम उनको मनुष्य रूप में कहेंगे तो ishwar से भी श्रेष्ठ ishwar की माता है कि उन्होंने ishwar को जन्म दिया है या ishwar ने उनको चुना है यहाँ पे आने के लिए। गर्भी अवतार जो लेते हैं वो माता को चुन कर आते हैं। तो पिताजी लीजिए, नंद बाबा लीजिए या बलराम लीजिए, कोई भी लीजिए, लेकिन वो ishwar नहीं हो सकते हैं। जैसे राधा लीजिए, राधा कहने से दोष लग सकता है, इसलिए मानव संप्रदाय का वासनिक, मानव संप्रदाय का अनुयायी ये राधा को आ, पूजन नहीं करता है। अब इससे और लोग पूजन कर रहे हैं, उस पर हमें आपत्ति भी नहीं है, क्योंकि जिसको जिस चीज़ पर प्रचिति आती है, जिसको जिस चीज़ पर अनुभूति आती है, वो उसके चीज़ पीछे जाने वाला है, वो तो नेचुरल है वो। लेकिन हमारी अनुभूति भगवान श्री कृष्ण से है। भगवान श्री कृष्ण जगत मान्य अवतार है, उनकी गीता हमें मान्य है। और हमारे श्री चक्रधर स्वामी जी जो साधनदाता है, इस संप्रदाय के जो संस्थापक है भगवान श्री चक्रधर स्वामी जी, पूर्ण मानव जाति के उद्धार का बीड़ा उन्होंने उठाया है। उन्होंने हमसे कहा है कि भगवान श्री कृष्ण चक्रवर्ती महाराज ईश्वर अवतार है और इस कारण हम ईश्वर अवतार उनको मान रहे हैं। वरना अगर उन्होंने कहा होता कि नहीं, केवल मैं अकेला ईश्वर अवतार हूँ और मैं ईश्वर का एक ही अवतार हूँ, तो हम, हमें भी वो पाबंदी आ जाती कि हम और किसी अवतार की तरफ हम जाते नहीं थे, उनको पूजते नहीं थे। लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। सर्वज्ञ श्री चक्रधर स्वामी जी ने जो पांच अवतार बताए हुए हैं, उन पांच अवतारों की आराधना करना और उनके बगैर किसी और को न पूजना, ये हमारा सिद्धांत है। इस कारण हम राधा को नहीं मानते हैं। और मानते नहीं है मतलब हम राधा हो सकती है या राधा नहीं हो सकती है, उस क्षेत्र में, उस संबंध में हमें विचार भी करना नहीं है। हमें केवल आराधना श्री कृष्ण चक्रवर्ती महाराज की करनी है, सर्वज्ञ श्री चक्रधर स्वामी जी की करनी है, या एक ईश्वर के जो पांच अवतार है उन पांच अवतारों की करनी है। ये लक्ष्य हमें दिमाग में रखकर चलना है। अभी राधा को क्यों नहीं मानना है? वो तो देवता अभिमान है, तो देवताओं की पूजा तो हमारे इसमें की जाती नहीं है। अब अभिमान आ गया मतलब सामर्थ्य आ गया, सामर्थ्य आया मतलब अगर उपासना करी तो विकल्प नाम का दोष लगेगा हमें कि आप देवताओं की पूजा कर रहे हो, वो हमें चलता नहीं है। इस कारण हम राधा जी को पूजते नहीं, आराधना उनकी हम करते नहीं है। बाकी और कुछ भी कारण नहीं है। जो अगर आपने महानुभाव संप्रदाय का स्वीकार किया है तो उसके सिद्धांत हमें मानने पड़ते हैं। मैंने पतिव्रता का दृष्टांत इसलिए बताया आपको पहले कि पतिव्रता जो धर्म है वो हमारे धर्म में महत्वपूर्ण माना गया है कि पतिव्रता एक निष्ठता, एक लक्ष्य की ओर अगर हम अपना केंद्र बिंदु अगर एक रखें तो उस तक पहुंचने का हमें आसानी से हम पहुंच सकते हैं और हमें मार्ग में मिलता जाता है। लेकिन हम अगर दस बिंदु रखेंगे तो कौन से में से जाना है वो हमें समझ में नहीं आएगा, इसलिए हम ऐसा कर नहीं सकते। इसलिए हम महानुभाव संप्रदाय का साधक आ, केवल ईश्वर को मानता है और ईश्वर की ही आराधना करता है। जो ये एक ईश्वर के पांच अवतार है, उन पांच अवतारों से संबंधित ही कोई भी क्रिया करता है और उसको ही मान्यता है। आज के लिए इतना ही। दंडवत प्रणाम। जय श्री चक्रधर।